फ्रेंड्स, मैं हूं शुभ्रा, Subhra's lifestyle में आपका स्वागत है। आज मैं आलू और परवल की एक बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनाऊंगी। इसका टेस्ट रोज़मर्रा के आलू परवल के सब्ज़ी से बिल्कुल अलग होगा और बहुत मज़ेदार बनेगा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। आज की aloo parwal की सब्ज़ी मैं कुकर में बनाऊंगी। इसके लिए कुकर में पहले चार पाँच चम्मच सरसों का तेल लेंगे। तेल गर्म हो जाने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे वन फोर्थ टीस्पून हींग। एक चम्मच सौंफ को ग्राइंडर में एक बार चलाया है, इसे भी ऐड करेंगे। हींग और सौंफ को हल्का सा भून लेंगे। यहाँ पे एक इंच अदरक को बारीक काट लिया है, दो हरी मिर्च है और एक मीडियम साइज़ का टमाटर है। पहले अदरक और हरी मिर्च को थोड़ा सा भून लेंगे। अभी टमाटर ऐड करेंगे और इसे भी हल्का सा चलाएंगे। बेसिक सूखे मसाले मिलाएंगे। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर और हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर। स्वाद अनुसार नमक मिलाएंगे। धीमी आंच पे मसालों को भूनेंगे जब तक टमाटर गल ना जाए। टमाटर सॉफ्ट हो चुका है। अभी क्यूब में कटे हुए दो तीन मीडियम साइज़ का आलू इसमें ऐड करेंगे। हल्का सा चलाएंगे। अभी इसमें ऐड करेंगे लंबाई में कटे हुए परवल। मसालों को परवल के साथ अच्छे से मिलाएंगे। धीमी आंच पे ऊपर से ढक्कन लगा के दो तीन मिनट के लिए होने देंगे। देखिए, दो तीन मिनट के बाद सब्ज़ी अच्छी तरह भून चुका है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे पानी। आपको जितना ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप पानी ऐड करें। ढक्कन लगा के मीडियम टू लो फ्लेम में फाइव टू सिक्स विसल हमें लगानी है।
पाँच फिसल के बाद कुकर ठंडा हो चुका है। अभी सब्ज़ी देख लेते हैं। आलू और परवल बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है। दो तीन आलू को मैश कर देते हैं, इससे सब्ज़ी गाढ़ा दिखेगा
और सब्ज़ी का टेस्ट भी एनहेंस हो जाता है।
लास्ट में हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर और हरा धनिया मिलाएंगे। गर्मा गर्म इस सब्ज़ी को आप रोटी या चावल किसी के साथ भी ले सकते हैं, बहुत मज़ेदार लगता है। उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक और शेयर ज़रूर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो मिलती हूँ अगली वीडियो में। Thank you.